नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों, हमारा देश जो है ना, जड़ी बूटियों का देश है। जी हाँ दोस्तों, हमारे भारतवर्ष में अनेक प्रकार की जड़ी बूटी पाए जाते हैं और इसका प्रयोग किया जाता है। आज से नहीं, हजारों साल से इसका प्रयोग करते आ रहे हैं। भारतवर्ष जड़ी बूटियों का देश है। इसलिए दोस्तों, हम लोग को चाइनीज़ सामानों को बहिष्कृत करना चाहिए और अपने स्वदेशी चीज़ों को अपनाना चाहिए। हमारे जो देश में जो स्वदेशी जड़ी बूटी है उसको अपनाना चाहिए, हमारे स्वदेशी सामान को अपनाना चाहिए और चाइनीज़ ऐसे सामान को बहिष्कृत करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आज जो पौधा आप देख रहे हैं हम इसके बारे में बात करेंगे, इसके गुणों के बारे में बात करेंगे और कौन-कौन सी बीमारी को दूर किया जाता है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो देख लीजिए दोस्तों, पहचान लीजिए, इसके देखिए पत्ते हैं, ये देखिए। और इसमें दोस्तों इस पौधे का नाम है Arandi. जी हाँ दोस्तों, Arandi का पौधा है ये। दोस्तों यह भारतीय मूल का पौधा है जिसे कि हम कैस्ट्रॉल ट्री बोलते हैं। यह करीब करीब पूरे भारत में पाया जाता है और कहीं कहीं कई ऐसे स्टेट हैं जहाँ पे इसका खेती प्रचुर मात्रा में किया जाता है, इसका उत्पादन किया जाता है castor oil का। दोस्तों ये बरसात के सीजन में ये अपने आप उगने वाला पौधा है, बहुत जगह इसका खेती भी किया जाता है। तो दोस्तों आप सही ढंग से इसको पहचान लीजिए। और इसमें दोस्तों फूल भी होते हैं और फल भी लगते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप देख रहे हैं जो वीडियो में इस तरह से फल फूल लगते हैं। तो दोस्तों इसमें अभी फल लगे हुए नहीं हैं और फल लगते हैं। दोस्तों यह Arandi का जो पेड़ है ना, यह औषधि गुणों का भंडार हो होते हैं। दोस्तों इसके जो बीज होते हैं ना, उसका तेल निकाला जाता है जो कि औषधि कार्य में बहुत ही लाभकारी होता है। बहुत सारे औषधि में इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों Arandi को अंग्रेजी में इसे castor oil के नाम से भी जानते हैं। Arandi को संस्कृत में उत्तन पत्र और वर्धमान के नाम से भी जाने जाते हैं। इसे गुजराती में अरंडो ड्रंगो कहा जाता है। मराठी में इसे Arandi और बंगाली में अरण्या कहा जाता है। तो अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग नाम से जाने जाते हैं। आपके भी क्षेत्र में किसी और नाम से जाने जाते होंगे तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों यह जो Arandi का पेड़ है, दोस्तों इसके आयुर्वेदिक गुण और धर्म की बात करें, यह कफ वात शामक, पीतवर्धक, वेदना स्थापन, कृमि विनाशक, मूत्रक और स्तन जननीय है। इसके अलावा पुरुषों में शुक्र वर्धक और गर्भाशय में इन्फेक्शन को दूर करने वाला भी है। इसके साथ साथ यह बुखार को भी दूर करने वाला होता है। त्वचा रोग में भी बहुत ही फायदेमंद होता है। यहाँ तक कि बाल में बाल झड़ने की समस्या हो उसमें भी बहुत अच्छा इसका प्रयोग है। औषधि गुण पाए जाते हैं जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। चलिए दोस्तों, Arandi के प्रयोग हम बता देते हैं विस्तार से कि कौन-कौन सी बीमारी में इसका प्रयोग किया जाता है और किस मात्रा में करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। इससे पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे ज़रा सा भी वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कर देना। लाइक करने से मेरा मोटिवेशन अप होता है, मनोबल बढ़ता है, जिसकी वजह से आपके लिए ऐसे ही हम वीडियो लाते रहते हैं और इसके बारे में जानकारी देते रहते हैं। जी हाँ दोस्तों दोस्तों जैसे कि मैंने पहले ही बताया आपको कि जैसे Arandi का त्वचा और बालों के लिए बहुत ही लाभकारी होता है। इसके लिए आपको क्या करना है, Arandi का जड़ निकाल लेना है और उसको 400 ml में इसको अच्छी तरह से धीमी आंच में पकाना है। जब वो 100 ml बच जाए तो आप उसको छान करके और उसको निकाल करके आप उसका सेवन करें, त्वचा संबंधी रोग दूर होता है। इसके अलावा दोस्तों Arandi का जो तेल होता है, तेल होता है आप त्वचा पर उसको मालिश करने पे, स्किन पे मालिश करने से त्वचा रोग भी दूर होता है। जैसे दाद, खाज, खुजली, एक्जिमा, सोराइस जैसी बीमारी को यह दूर करने के लिए बहुत अच्छा औषधि है। दोस्तों जैसे किसी का बाल झड़ने की समस्या हो जाता है, गंजेपन की समस्या हो जाता है या बाल टूटने की समस्या हो जाता है, तो Arandi का जो तेल होता है ना, उसको आप रात में सोते समय जहाँ पे बाल कम है वहाँ पे तेल लगा करके और हल्के हाथों से मालिश करें। इस तरह से आप अगर करते हैं कंटिन्यू तो आपके जो जहाँ बाल झड़ गए हैं ना, वहाँ पर बाल आना शुरू हो जाता है, बाल झड़ने की समस्या होता है और बाल चमकदार और मजबूत बनता है। दोस्तों Arandi के तेल का प्रयोग करने के बाद बालों का जो ग्रोथ होता है ना, बहुत तेज़ी से होता है। आपका घने मुलायम काले बाल हो जाएंगे। दोस्तों अगर किसी को सर दर्द की समस्या है तो सर दर्द की समस्या में इसके जो जड़ का ले करके और उसको पीस करके माथे पे लगाने के बाद सर दर्द में पाँच मिनट में आपको आराम मिलता है। दोस्तों इतना ही नहीं, अगर किसी को दांतों में लेके समस्या है, जैसे पैरिया हो जाता है, मसूड़े से खून आने को होता है, दांत में सड़न हो जाता है या दांत हिलने की समस्या होता है, उसके लिए भी बहुत अच्छा Arandi का तेल होता है। तेल में कपूर मिला करके आप दांत पे हल्का मसूड़े पे मालिश करें। इस तरह से आप सुबह शाम करने, खाना खाने के बाद जब सोते टाइम आप इस मालिश करें। दोस्तों दांत से लेकर कोई भी समस्या हो, दांत सड़ने की समस्या हो या पैरिया जैसी इस बीमारी को भी दूर करने के लिए इसका बहुत अच्छा प्रयोग है, आप ज़रूर इसका करें। दोस्तों Arandi का जो बीज होते हैं ना, उसका छिलका उतार करके और एक गिलास दूध में चार पांच Arandi का वो छिलका उतार करके रख करके उसको पीस करके पीने से शरीर में किसी भी प्रकार का दर्द हो, चाहे कमर दर्द हो, जोड़ों का दर्द हो, घुटने का दर्द हो या गर्दन का दर्द हो, कहीं का भी दर्द हो तो दर्द को ख़त्म कर देता है। इतना अच्छा इसका औषधि रूप में प्रयोग होता है। अगर दोस्तों गर्भवती महिलाओं को जैसे कांवला हो जाए तो शुरुआती अवस्था में सुबह सुबह ये जो पत्ते देख रहे हैं ना, इस पत्ते का रस निकाल करके 10 ग्राम की मात्रा में लगातार पाँच दिन अगर इसको पिलाया जाए।
स्त्री में जो कामना रोग हो जाता है वह दूर हो जाता है। लेकिन दोस्तों सुबह सुबह खाली पेट आप इसका सेवन करना है 10 ग्राम की मात्रा में, 10 एम एल के मात्रा में इसका रस। दोस्तों इतना ही नहीं, अगर Arandi का पत्ते को ले आएँ, दो तीन पत्ते ले आएँ और उसको अच्छी तरह से हल्का सा तवे पे गरम करके और महिलाएँ जब अपने पेट पे इसको बांध लें, उससे क्या होगा, मासिक धर्म में जो गड़बड़ी होता है ना वो भी सही होता है, या दर्द होता है या ज़्यादा ब्लीडिंग होता है, बस आपको गर्म करके जहाँ पे पेट पे रख करके उसको सेकना है। दोस्तों 10 ग्राम Arandi का तेल और 10 ग्राम गोगरू और 10 ग्राम गौमूत्र के साथ सुबह शाम पीने से और वेदना स्थान पे Arandi के पत्ते को गर्म करके बांधने से जो अंडकोश पे वृद्धि होती है और उसमें जिसमें कि पानी भर जाते हैं और साथ साथ दर्द होता है तो वो भी सही करने के लिए बहुत अच्छा ये इसका उपयोग है। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर सरे गले घाव हो जाए या कोई धारदार कटिया हथियार से कट जाए तो उस पर अगर Arandi के जो पत्ते हैं इसको पीस करके लगाने से वो घाव जल्दी भरता है और साथ साथ सूजन हो गया उसको भी सही करता है, दर्द हो रहा है तो उसको भी सही करता है। दोस्तों इतना ही नहीं, शरीर में किसी भी भाग पे अगर सूजन हो गया हो, दर्द हो रहा हो, तो ये क्या करें, ये जो देख रहे हैं Arandi के पत्ते, ये इसको ले आएँ और उसमें क्या करें, थोड़ा सा तेल लगा लें, चाहे तिल का तेल हो या सरसों का तेल, हल्का गर्म करके उस जगह हल्का गर्म कर लें और उस जगह बांध दें। दोस्तों यकीन मानिए आपका दर्द दो मिनट में ख़त्म होगा और सूजन हो गया है तो वो भी दूर करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों इतना ही नहीं, अगर किसी को कब्ज हो गया है, कब्ज से बहुत सारे लोग परेशान हैं, तो आपको क्या करना है, बहुत सिंपल सा प्रयोग है कि Arandi का तेल ले आइए और एक गिलास पानी में या फिर एक गिलास दूध में। जी हाँ दोस्तों, दूध में तो जिसको कब्ज की प्रॉब्लम है तो उसको दूध की नहीं सेवन करना है, तो एक गिलास पानी में ही आपको 10 बूंद Arandi का दूध तेल लेना है और उसको मिला करके सेवन कर लें। इस तरह से सुबह शाम करने से आपकी जो कब्ज की समस्या है वह सही हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों एक चम्मच आप castor oil ले लें और उसको हल्का सा गुनगुना करके एक चम्मच के बराबर आप उसका अगर सेवन करते हैं तो उससे भी पेट आपका साफ़ होता है। ऐसे तो दोस्तों Arandi के बहुत सारे फ़ायदे हैं, क्योंकि ये यह आपको आराम से आराम हर जगह मिल भी जाएगा। आप बिल्कुल स्वदेशी है दोस्तों, अपने स्वदेशी का ही प्रयोग करें। आज देखिए वायरस जैसे बीमारी को दूर करने के लिए आज स्वदेशी जैसे जड़ी बूटी से तैयार किया हुआ रामदेव बाबा का जो दवाई है कोरोना का बचाने के लिए, उसका भी आज मार्केट में आ गया है। तो आखिर दोस्तों यही स्वदेशी हमारे काम आते हैं लास्ट तक में। और दोस्तों अपना स्वदेशी जड़ी बूटी है, आप इसका ज़रूर प्रयोग करें। ये आपको हर जगह मिल जाएगा, कोई खर्च नहीं है, हर जगह आपको अवेलेबल होता है। आप इसका प्रयोग करके आप अपनी बीमारी को दूर कर सकते हैं और अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। बिल्कुल नेचुरल है दोस्तों, इसमें कोई आपको साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा और कोई तरह की दिक्कत नहीं होगा। तो दोस्तों आप इसको ज़रूर प्रयोग करें। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना। एक लाइक करने से मेरा मोटिवेशन अप होता है, जिसकी वजह से आपके लिए ऐसे ही वीडियो हम लाते रहते हैं। तब तक के लिए न, फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।